क्या VDL का D-Listing Rate 200K Plus आ सकता है क्या? आज के दिन VDL का Latest June 30 का Result आ गया है तो उसका हम Review करने वाले हैं इस वीडियो में आप नए हो तो प्लीज सस्क्राइब मैं चैनल and share with your friends Let's start talk on the VDL Limited regarding the D-Listing Process आप यहां देख सकते हो VDL का आज का Closing 137.45 रुपीस दिख रहा है और कल से यानि 5th October से VDL की Bidding, D-Listing के लिए उसकी Bidding कल के दिन स्टार्ट होने वाली है तो उसके लेकर हम VDL ने कल ही 3rd October के दिन उसका Result यानि 30 June 2020 क्वार्टर का Result डिक्लेर किया है तो यहां आप देख सकते हो VDL की Total जो Activity आने वाले 2 Week के लिए कौन सी रहेगी उसके बारे में तो यहां है Bid Opening Date, Bid Start at Market Awards October 5 Monday के दिन यानि कल के दिन आज 4th October 2020 का दिन है Last Date for the Upward Revision or Withdrawal of Bid यानि आप Bid लगाई है तो उसमें आप कुछ correction या तो वीडो करना चाहते हो तो October 8 तक का आपके पास टाइम रहेगा Bid Close हो रहा है October 9 को Last Date for the Announcement of Counter Offer यानि समझो 9 October के बाद एक Tentative Indicative Rate मिल जाएगा उरत टाइम पे समझो प्रमोडर और रहेट पे Disagree होता है तो उसके बिहाब से एक Counter Offer आ सकता है समझो 230 का रहेट Indicative Rate आया और एर रहेट पे प्रमोडर एग्रिव नहीं हो रहा है तो प्रमोडर Counter Offer करेंगे 170, 180 जो भी उसकी Tentative Day Rate उसका माइन में चलेगी ओ इसाब से एक Counter Offer आयेगी October 13 के दिन Last Date for the Announcement of Discovered Price यानि October 16 के दिन एक्जेटली उसका पता चल जाएगा और Successful जो D-Listing Price मिल जाता है तो October 23 से पेमेंट स्टार्ट हो जाएगी वरना जो भी बीड है जो भी लोकिन ओप दी शेर से वो शेरोल्डर को रिटर्न किये जाएगा As on date today 52 Subsidaries Company है 2 Associate Company है और 3 Joint Venture है 15,687 करोर का टोटल रेवन्यू कंपनी ने पोस्ट किया हुआ है June 3 उसके अलावा हम Profit Before Tax की बात करें तो 2,333 करोर का टेक्स के पेले-पेले Profit Company ने डिकलर किया है उसके अलावा हम बात करें नेट प्रोफिट की तो यहाँ आप देख सकते हो 1,033 करोर का Profit Company ने आप्टर गा टेक्सिस नन कंट्रोलिंग इंट्रेस्ट एंड शेर इन प्रोफिट ऑफ जोइंट कंट्रोल एंटिटी एंड एंड एक्सेप्शनल आइटर यानि ओनर्स अब देवेदान्ता लिमिटेट का जो शेर रेता है वो लेज करके कंपनी ने 1,033 करोर का Profit डेक्लेर किया है उस बेजिस पे उसका EPS हम 2.80 अब हम सेग्मेंट वाइस रेवन्यू की बात करें तो यहां आप देख सकते हो कंपनी के पास अलग अलग जिंक, ओल एंड गेस, अलुमिनियम, कोपर, आईरन ओल, पावर, अदर्स ग्लास एंड स्टील के कारो बार कंपनी कर रही है यहां आप सेक्टर वाइस उसका रेवन्यू भी देख सकते हो, so the impairment for the quarter ended March 31st 2020 वो फिगर, mainly due to the significant fall in the crude oil prices, for COVID-19 को लेकर, company ने one time loss, so किया था, BAC, NAC में delisting होने वाली है, if NAC, BAC में successfully delisting हो जाता है, 10 to also delist the companies from American depository shares, ADS यानि New York Stock Exchange से उसका de-register होने वाला है, यहां आप देख सकते हो, point number 7, Vedanta Limited से acquired the control over the Faroe Oil Corporation Limited, on September 21st 2020 यानि 2 week पेहले, company ने NCLT से company acquire की हुई है, उसमें company, only one subsidiary company, फेरोर होन 90% stake in the Faroe, फेकोर पावर लिमिटेड, so company ने already 287 करोर अमाउट के साथ, आने वाले 4 years में company को payment करनी होगी उसका financial creditor को, और उसका जो payment term से March 2021 से start होने वाली है, Tamil Nadu Pollution Control Board in April 2018, उसका existing copper smelter जाग प्लान था, वो एक reject कर दिया है, उसके अलावा उसका existing copper plant जो था, वो permanently seal किया गया है, so company ने madras high court में उसकी appeal petition file किया हुआ है, उसको लेकर company ने एक positive reply भी मिला है, so आने वाले time में exactly क्या होने वाला है, उसका पताम चल से, वेदानता entity wise case and date, तो वेदानता limited के पांच date 33,247 करोर का है, उसके सामने case and case equivalent 4000 करोर का है, so net date 29,000 करोर का दिख रहा है, वो June 30, 2020 के दिन दिख रहा है, यानि आप देख सकते हो, last 2019 के हिसाब से हम comparison करते हैं, तो उसमें drastic fall दिखने को मिल रहा है, Ken India is the surplus case company, Chink India also the surplus case company, क्यूंकि 5000 करोर का date है, उसके सामने 20,500 करोर की case दिख रही है, so 15,000 की case surplus company में दिख रही है, so हम उसका consolidated Vedanta Group का हम date देखते हैं, तो 58,568 करोर का total date है, उसके सामने 33,781 करोर की case available है, so net date 25,000 करोर के करीब अमको दिखने को मेज़ा, यहाँ आप देख सकते हो company का total जो share holding pattern है, June 2020 का, तो यहाँ आप देख सकते हो 371 करोर sales total है, उन में से 186 करोर promoter के पांस है, 184 करोर public के पांस है, और जो employee के पांस है, वो 1.38 करोर sales, public की बात करते हैं, तो यहाँ आप देख सकते हो, public के पांस 49.49% stake available है, उन में से यहाँ जो भी आपको mutual fund के पांस 11% है, API, foreign portfolio investors के पांस 15% stake है, LIC के पांस 6.37% stake है, तो उस basis पे हम Excel की मदद से हम उसका calculation देखने वाले है, तो यहाँ आप देख सकते हो, पेल है जो VDL की total number of shares है, वो 371 करोर shares है, उन में से promoter के पांस 186 करोर shares है, ADR में आप देख सकते हो 16.24 करोर shares available है, और उसके बाद में, पॉब्लिक के पांस 169 करोर shares available है, तो इस delisting process में ADR को American Depository Receipt को अभी हम touch नहीं करने वाले है, त्योंकि company का commentary है, उन में भी साब साब दिख रहा है कि पेले Indian stock market में वो delisting होगा, उसके बाद ADR में delisting होने वाला है, तो यहां हमने ADR के अलावा जो भी total shares है, 355 करोर total share वो लिये है, उन में से promoter के पांस 186 करोर shares है, तो public के अपांस 169 करोर shares available है, excluding ADR shares, तो company को 90% stake की requirement है, वो आ रहा है 320 करोर, उन में से हम promoter का stake less करते हैं, तो 133.56 करोर shares public holding में जो है, वो promoter को delisting करने के लिए purchase करना पड़ेगा, तो अब एक conclusion पे अभी आ गए है कि 133.56 करोर shares company को open market delisting के जरिए purchase करना है, यानि 35.54 करोर shares वो है जो company सायद accept ना करे तो भी चल सकता है, क्योंकि to make the company delist at least 90% stake is required, so to make the 90% stake including promoter stake already promoter के पांच 52.43% stake है, so उसके अलावा company को 133.56 करोर की requirement है, September 2017 से वो drastically slow by slow decrease हो रहा है, so September 2017 से लेकर June 2020 जग almost 3% का stake sale दिख रहा है, LIC का जो share holding है वो already यहाँ आप देख सकते हो September 2017 के period से वो दिख रहा है, ICC Prudential Equity Arbitage Fund जो है वो June 2018 में यह fund ने भी डिल का share purchase करना स्टार्ट किया हुआ है, so यहाँ आप देख सकते हो जो इस total जो हम बात करते हैं analysis की तो यहाँ mainly 2017 से लेकर 2019 तक mutual fund का mostly buying हुआ है, so mutual fund के पांस आज की date में 11% stake दिख रहा है, अब हम बात करते हैं stock price की तो यहाँ आप आर्चिव में देखते हैं, तो 2017, 2018, 2019, 2020 में VDL का high low यहाँ आपको दिख रहा है, 2017 में lower 214 यानि 250 रुपीज का था, high 350 का था, वही high 2018 में 350 का है, lower 200 के करीब है, 2019 में भी 125 का low है और 200 का high है, तो हम अभी analysis के दोर पे यहाँ बात कर सकते हैं कि जो भी mature fund की buying activity वो रही है, वो यहाँ आप low price भी count करते हैं तो 130, 140 के करीब यानि 150 हम count करके चल सकते हैं इन्हें lower range, और upper range में 350 का rate आई दिख रहा है, वो भी हम 300 यातो 270 का rate हम count करके चल सकते हैं, तो हम उसकी average भी निकालते हैं तो 180 से लेकर 200 तक की tentative average हमको मिल सकते हैं, यार बिटेश fund के पास 5% stake है, यानि 18 करोर sales total है, वो उसकी हम बात करें, cost of purchase की तो दोस्तों के करीब उसका rate हमको दिखने को मिल रहा है, क्योंकि 2017 से लेकर 2019 तक यह जो fund का buying हो रहा है, वो हमको दिख रहा है, same way SDFC में भी 12 करोड share से, LIC के पास भी almost जो भी buying है, वो 300 plus का buying दिख रहा है और lower bank पे 150 का buying है, तो हम average उसका 200 का buying count कर सकते हैं, तो उसकी जो bid आएगी, वो aggressive, यानि no profit, no loss पे भी आई, आराई है, तो हमको 200 का rate दिखने को मिल सकता है, उसके अलावा हम बात करते हैं, API की तो API के भी holding almost 200 के rate पे ही दिखने को मिल रहा है, तो VDL के case में, ज्यादा तर जो भी holding दिखने को मिल रही है, यहाँ जो total share holding हमने लही है, Excel में, तो यहाँ आप देख सकते हो, mostly जो भी NTD आज की rate में VDL hold कर रही है, उसकी holding 200 रुपीज के अबो दिख रही है, अब हम बात करते हैं VDL की, तो यहाँ आप देख सकते हो, उसकी recently, यानि September 4 का यह article है, यहाँ Vedanta slash the book value ahead of the deal listing, इस article में साफ साफ लिखा है कि Vedanta की जो book value 147 की थी, वो 90 के करिम दिख रही है, due to restructuring या तो right off of the capital reserve, so उस बेज इस पे इस article में साफ साफ लिखा है कि वेदानता के पास, 138 से लेके 140 तक पेमिट करने का एक बंद्रोबस किया गया है, वेदानता लिमिटेट ने 3.15 billion dollar fund rise किया है, उन में से 175 billion 3 month का term loan है, 1.4 billion dollar, 3 years का amortization bond 13% की एल की मज़द से है, प्लस उसका hinging का जो dividend मिला है, वो भी आज कंपनी के पास है, अब हम बात करते हैं, इस delisting procedure की तो, जो अगरवाल सहाँ दे, वो थोड़ा बहुत भी aggressive delisting के बारे में सोच सकते हैं, क्योंगे अभी आज के time पे, aluminum plus oil की जो prices अप हुई है, उस basis पे आने वाले time में, वेदानता लिमिटेट का short term के लिए, ये delisting procedure cancel भी हो जाती है, ये तो price में correction जरूर दिखने दिखनेगा, बट आने वाले 2-3 quarter के बाद, again re-rating होनेगा, पुरा-पुरा चांसी से, aluminum हो, और oil और gas का जो sector है, अभी उसका price भी recover होने को दिख रहा है, उसी को लेकर, again book value में, एक अच्छी खासी बढ़ोतरी दिखने को मिल सकती है, so 130, 140, 150 के rate, आने वाले एक या दो साल में, वो common हो जाएगा, if delisting not successfully done रहता है, वो एक टेक्निकली बहुत lengthy procedure है, उसमें बहुत time consuming होता है, बहुत सारा compliance भी करना रहता है, so, सायब यह भी हो सकता है, कि अगरवल सायब, एक aggressive bid भी accept कर सकते हैं, इस मामले में, but again, company का एक हम date consider करते हैं, तो company के पास उसका जो peer companies का comparison करते हैं, तो एक बड़ी date दिखने को मिल जाई, so उसी को लेकर, company सायब वो भी सोच सकती है, कि इतना बड़ा date और business की uncertainty को लेकर, हमको aggressive price पे delisting नहीं करनी है, so सायब delisting cancel भी हो सकती है, so इस total case में, हम 130 के rate पे share मिलता है, या तो हमारा costing net net 130 हो जाता है, और हम 120 के stop loss, 115 के stop loss के इसाब से, ये share जरूर वाय कर सकते हैं, अमरा upper main target रहेगा 170-180, aggressive delisting price 200 प्लस भी दिखने को मिल सकता है, but due to heavy burden and uncertainty of the business, सायब VDL के case में 133 करोड शेर्स, जो promoter को additional buy करना है, to reach 90% shareholding, उसके basis पे हम बात करते हैं, तो एक बहुत बड़ा challenge हम बोल सकते हैं, और VDLJC एक अच्छी dividend paying, dividend yield company, being a shareholder, ये जो cancel भी हो जाता है, तो short term के लिए, एक थोड़ा बहुत panic, A stocks में हो सकता है, बट long term के लिए, A stocks again, 150, 140, 170 के rate पे, जरूर दिखने को मिलेगा, so DListing successful नहीं भी होता है, तो for a shareholder, it's a wonderful, क्योंकि dividend मिलेगा ही मिलेगा, debt जो है, वो drastically fall हो जाएगी, क्योंकि DListing का जो amount case पड़ा है, वो सिधा सिधा debt reduction में चले जाएगे, so उसको लेकर कापी अर्थ तक interest burden भी reduce हो जाएगा, और 200 के plus DListing rate आता है, तो shareholder के लिए अच्छी ख़बर हम बोल सकते है, so being a shareholder हमारे लिए win-win position बन सकती है, if we are a long term genuine investor, इस वीडियो के माध्यम से, एमे educational purpose के लिए ही हमें आभी बना रहा हूँ, ये वीडियो में मेरी कोई personal advice आपको buying selling की नहीं है, आप अपना over कर सकते हो, already हमने LIC mutual fund का cost of acquisition of the shares discuss किये है, so उसके लेकर आपको कोई भी query है या तो कुछ भी doubt है तो आप अपना study कर सकते हो, और आने वाले time में यानि कल के दिन VDL की bidding procedure स्टार्ट होने वाली है, so VDL का आभी आज की date में अच्छा result भी 3 rupees के EPS के सार्थ हमको दिखने को मिला है, so हम 10-12 rupees का yearly EPS count भी करते हैं, तो आज की date में भी 12-15 के PE पे ये share trade हो रहा है, और promoter जो AD listing offer ignore करते हैं या तो accept नहीं करते हैं, तो ये stocks में एक 30-40% की gear out भी दिखने को मिल सकती है, long term genuine investor आने वाले 2-3 साल का नजरिया है, तो इस stocks में कोई दिक्कत मुझे लग नहीं रही है, और आने वाले time में हमको exactly पता चलेगा कि इस shares में delisting rate क्या आने वाली है, इसी के साथ हम उमीद के साथ हम आज का वीडियों समाथ करते हैं, thank you,